नम्मा बेंगलुरु। आज सुबह जर्नी करके आए from Mumbai to Bangalore bus की।
हम्म।
और bangalore किस लिए आए, सिलिकॉन वैली किस लिए आए, आपको कुछ बहुत स्पेशल स्टे दिखाने आए।
किस लिए आए थे? हम्म।
अगर आप ट्रैवल करते हैं फ्रिक्वेंटली और अगर आपको कुछ यूनिक स्टे,
यूनिक स्टे चाहिए, अ, शहर की आवाज़ से, ट्रैफिक से दूर चाहिए,
ट्रैफिक से दूर चाहिए, पॉल्यूशन से दूर चाहिए, तो आपके लिए आज हम लेकर आए हैं ये देखो dome resort. आप देख रहे हो, देखो दूर से ही आप देखने में देखिए कितना ज़बरदस्त लग रहा है। दे है, ये है unique stay in Bangalore.
Bangalore.
Bangalore का आपको बता दूं आनंद राव सर्कल से मुश्किल से एक घंटे की दूरी पर, और इजीली उबर टैक्सी वगैरह सब कुछ।
एक घंटे का डिस्टेंस। आ, ये ट्रैफिक इंक्लूडेड है, ट्रैफिक इंक्लूड करके डिस्टेंस हम बता रहे हैं।
यस <laughs> ये तो है ही, मुश्किल से एक घंटे और आप यहाँ पर आराम से चिल कर सकते हैं।
<laughs>
देखो हम रह रहे हैं इस वाले में प्रॉपर्टी, इस वाली का आपको बता दूं स्टे का नाम है मनसा वन।
मनसा वन
तो पूरा व्लॉग आज आपके सामने है। और अगर आप bangalore आ रहे हो, फैमिली के संग आ रहे हो, या अगर आप बाई चांस कपल में आ रहे हो, हमारे संग घूमने आ रहे हो, तो ये व्लॉग आपके लिए शुरू करें। देखो आपको स्टाइल बताता हूँ, ऐसे नहीं, थोड़ी सी स्माइल के साथ, लाइक के साथ इस वाले धमाकेदार व्लॉग की शुरुआत करते हैं।
और एक लाइक के साथ।
मेरा नाम है डोलेश और आप, आप देख रहे हैं 200 Journeys.
मेरा नाम है सौम्या, हमारे साथ 200 Journeys.
ये देखो पूरी प्रॉपर्टी आप देखिए, आपको वहाँ पर स्विमिंग पूल वगैरह सब, थोड़ा सा पेशेंस रखिए, आपको सब दिखाया जाएगा।
बिल्कुल। <laughs>
और जो bangalore में रहते हैं उनके संग ये वाला व्लॉग ज़रूर शेयर कीजिएगा, शायद उनको पता नहीं हो कि bangalore में भी इतनी ज़बरदस्त प्रॉपर्टी है। सबसे पहले आपको एक छोटा सा प्रॉपर्टी का टूर देते हैं। देखो रूम्स कौन-कौन सी कैटेगरी है, क्या-क्या प्राइजेस हैं, आपको सब बताए जाएंगे। बट अगर आप वहाँ देखोगे उस डोम में है रिसेप्शन, वो है ऑफिस। यहाँ पर आप ये कैटेगरी देखिए, Manasa one, Manasa two and Manasa three यहाँ पर हो गया। जो ये हमारा है जिसमें हमने स्टे किया, इसमें आपको चार कैटेगरी मिलेंगी। एक बेसिक हो गया, जो बेसिक हमने लिया था, और बिकॉज हम हैं व्लॉगर्स, तो जब हम यहाँ पर आए और हम आए हैं वीकडेज, और हम यही सजेस्ट करेंगे कोशिश कीजिएगा वीकडेज को आइए, बिकॉज वीकेंड्स के प्राइजेस ज़्यादा हैं और हो सक है, और वीकेंड्स में पॉसिबिलिटी है कि आपको शायद रूम ना मिले।
बेसिक हो गया। हम्म। प्राइस में डिफरेंस है नहीं मिलेगा।
टोटल कितने रूम है?
टोटल फोर कैटेगरीज हैं रूम की।
यस,
बेसिक हो गया, देन हमारा हो गया प्रीमियम रूम, एक ड्यूप्लेक्स है, ड्यूप्लेक्स वैरायटी है जिसमें जकूजी है, और एक सुपीरियर रूम, उसमें भी जकूजी इंक्लूडेड है।
प्रीमियम हो गया जी, जी, हाँ जी, हाँ। और टोटल आपको बता दूं यहाँ पर 11 डोम्स हैं, but depending upon the season, depending upon the availability, उसके हिसाब से प्राइजेस ऊपर नीचे हो सकते हैं, इस बात का ध्यान रखिएगा।
हाँ बिल्कुल,
बट प्राइजेस में ब्रेकफास्ट इंक्लूडेड है, लंच डिनर वगैरह वो आपकी चॉइस है, जो भी आप लेना चाहें।
यस।
मनसा वन हम इसमें रहे, हम सुबह ही आ गए थे, हम दोपहर में हमने फर्स्ट क्लास, अ, लंच किया बिकॉज हमारा लंच हमारे पैकेज में इंक्लूडेड था। सबसे पहले डिस्क्लेमर,
हमने ब्रेकफास्ट नहीं लिया था इसलिए लंच इंक्लूड हो गया था।
lunch disclaimer, this is not a paid video, हमने पैसा पे किया है, लोगों को ये बताना पड़ता है।
यस यस
और चलिए अब सबसे पहले आपको मनसा वन में लेके चलेंगे। इंटीरियर कैसा है, एकदम समझ लग्जरियस प्रॉपर्टी है और मालदीव्स की वाइब्स आपको bangalore में मिल जाएगी।
बिल्कुल।
bangalore के बिल्कुल ट्रैफिक से दूर, पोल्यूशन से दूर, सब कुछ दूर, यहाँ चिल कीजिए। और अब बारी है आपको मनसा वन यानी कि इस वाले डोम की पूरा रूम टूर देने के लिए, एकदम लग्जरियस रिसोर्ट आप कह लीजिए इन bangalore. यहाँ पर ये देखिएगा यहाँ पर सबसे पहले आपको एंटर करते ही ये आपके लिए हो गया पूरा एक स्प्लैश पूल। यहाँ पर अगर आप बाई चांस कपल में आ रहे हो तो आप आराम से चिल कर सकते हो। और इस तरफ देखो, ये आप ये शेप देखिएगा जो आप ये डोम की देखो, ये शेप जो आपको मिल रही है। यहाँ पर आपके लिए बॉन फायर हो गया। प्लीज़ रिमेंबर इसके लिए चार्जेस भी हो सकते हैं थोड़ा, जब भी आप आ रहे हो यहाँ पर आप इसके लिए इंक्वायरी कर लीजिएगा। यस सौम्या जी। और यहाँ पर ये है पूरा आपका, अब ये हो गया हमारा। यहाँ पर आप देखो सबसे अच्छी बात है, देखो डोम का आप ये लुक देखिए क्या ज़बरदस्त आता है। चलिए अब आपके लिए सबसे पहले पूरा इंटीरियर ये देखिएगा। यहाँ पर FIRST CLASS डबल बेड आपके लिए हो गया। यहाँ पर ये लगेज रखने के लिए हो गया डिपेंडिंग अपॉन द वेदर। यहाँ पर आपके लिए फ्रिज, ये है एसी इधर, बिकॉज bangalore में मौसम आपको पता ही है। और यस नॉट टू फॉरगेट, अगर आप चाय कॉफ़ी जो भी लवर है, यहाँ पर आपको सब ये कॉम्प्लीमेंट्री दिया गया है सब कुछ। अगेन यहाँ पर आप लगेज रख सकते हो, डस्टबिन आपके सामने, ये टीवी हो गया, और प्लस ये सोफा की सिटिंग भी आप देख लीजिए। सब लैपटॉप वैपटॉप आप यहाँ पे यहीं पे बैठ गया, एडिटिंग वगैरह सब यहीं चल रही है। और ये देखिए सबसे अच्छा मेरे को ये लगा, आप यहाँ पर आइए आराम से आप लेट सकते हो और देखो क्या आपको बाहर के ग्रीनरी के जो ये नज़ारे मिलेंगे। यहाँ पर एक वाइड वाइड एंगल में पूरा मैं आपको दिखा दूँ। ये हो गया आपका इंटीरियर। अब आप सोच रहे हो कि वॉशरूम, वॉशरूम ये मानिए नेक्स्ट लेवल वॉशरूम आपको मिलेगा। <laughs> ये देखो कहीं कहीं आपने देखा होगा, देखो डोम का जो है शेप है ना, ये सच में मजा आ जाता है। और टावल्स कॉम्प्लीमेंट्री हो गई। और एक चीज़ आपको बता दूं, जब दोपहर को मतलब धूप आती है ना, तो इस तरह से इन्होंने रखा हुआ है कि धूप सीधी यहाँ से यहाँ आती है। मतलब इतना सुंदर ब्यूटीफुल तरीके से इसको डिज़ाइन किया गया है। गर्म पानी ठंडा पानी सब कुछ आपको यहाँ मिलेगा। देखो ग्रीनरी वगैरह। और फिर मैं कह रहा हूँ आपसे, जब भी आप आओगे प्लीज़ साफ सफाई बनाए रखिएगा, प्रॉपरली यूज़ कीजिएगा। ये ऐसे एक वाइड एंगल में मैं आपको यहाँ से ये दिखा दूँ डोम का, अंदर से आपको नहीं लगेगा, पर आप देखिए कितना सही ये लगता है डोम का। कॉस्टिंग वगैरह चिंता मत कीजिए, सब कुछ आपको बताया जाएगा। बट सच में मतलब एक मतलब आपसे ये कहूँगा वन नाइट स्टे ज़रूर कीजिए अगर आपके पास बजट अच्छा है ना। मतलब अगर आप bangalore आ रहे हो, वर्क रिलेटेड भी आ रहे हो बाई चांस, तो भी आप ये एक्सपेरिमेंट ज़रूर कर सकते हैं। आपको इंटीरियर कैसा लगा ज़रा मेरे को कमेंट करके यहाँ पर बताइएगा ज़रूर। एंड नॉट टू फॉरगेट, आपको मिलता है फ्री वाईफाई, ध्यान रखिएगा। बाकी के जो रूम्स हैं कोशिश की जा रही है अगर उसका भी मैं आपको इंटीरियर दिखा पाऊँ। अब आप सोच रहे होगे कि एक्टिविटीज़ हमको क्या-क्या करनी मिलेंगी, स्पेशली अगर आप बच्चों के संग आ रहे हो तो आप यहाँ पे क्या-क्या कर सकते हो। सबसे पहले आप देखिएगा, ये आपके सामने पूरा स्विमिंग पूल हो गया, प्लस वहाँ पर सिटिंग एरिया और रेस्टोरेंट जो खाने पीने का है, चाहे वो ब्रेकफास्ट हुआ, चाहे वो लंच हुआ, डिनर हुआ, आप ये देख लीजिए। ये कैफेटेरिया है, सब कुछ, ये किचन हो गई, यहाँ पर अंदर सब कुछ यहाँ पर फ्रेश बनाया जाता है और सब कुछ आपको यहाँ सर्व किया जाता है। देखो आप अगर देखोगे इंटीरियर, ये देखो कि इन्होंने कितना सुंदर डिज़ाइन दे रखा है, ठीक है। इस तरफ आपको ये दिखाया और यहाँ पर एक एक्टिविटी जो आपकी कॉस्ट में इंक्लूडेड है वो है पोट्री। और देखो Saumya ji, yes, how is it going? <laughs> सो मैं यहाँ पर आ नया कुछ सीख सीखने को मिल रहा है यहाँ पर।
नया कुछ सीखने को
प्लीज़ ध्यान रखिएगा, इसकी चार्जेस आपकी कॉस्ट में, आपके रूम में, दिस इज़ कॉम्प्लीमेंट्री. देखो यहाँ पर ये झूला वगैरह हो गया, प्लस बच्चों के लिए यहाँ पर आप ये भी एक्टिविटी कर सकते हो, कह रहा हूँ ना। और पीछे लेक व्यू का एक आपको वहाँ पर भी वॉकिंग पैटर्न है, मतलब वहाँ पर भी आप वॉक कर सकते हो। देखो जो ये रूम्स आप देख रहे हो, ये हो गया डीलक्स, और प्लस वहाँ पे आगे मिलेगा आपको स्वीट। तो टोटल जो मैंने आपको बताया, टोटल यहाँ पर ग्यारह रूम्स हैं। तो सच में ज़रूर आइए, मतलब वन टाइम एक्सपीरियंस आप ज़रूर कीजिए, स्पेशली अगर आप bangalore आ रहे हो ना, this place is for you. Yes Saumya ji कुछ कहना चाहेंगी, how is the experience?
सीख रही हूँ अभी तो, अभी अच्छा लग रहा है।
हाँ <laughs> अच्छा ना, मेरे को गाँव वाली फीलिंग आ रही है कि ना, विलेज विलेज वाली फीलिंग आ रही होगी ना। सोचो bangalore में आपको the Silicon Valley of India, यहाँ पर आपको एकदम ऐसी ये फीलिंग आ रही है। देखो मस्त एरिया है एकदम, स्विमिंग पूल वगैरह आप सब वहाँ पर एंजॉय कर सकते हो। देखो वो आप देखोगे, वो हमारे वहाँ पर वो डोम्स हैं। जिस डोम में हम रह रहे हैं वो है प्रीमियम कैटेगरी। अब मैं आपको एक अपर कैटेगरी का डोम यहाँ पर और दिखाने जा रहा हूँ। एंड द मेजर डिफरेंस जिसमें हम रह रहे हैं और ये वाली ये इस वाले डोम में क्या डिफरेंस है, एक ही ध्यान रखिएगा, ये है आ, सबसे बड़ा difference, that is the jacuzzi one. आप देखो अगर आप कपल में ट्रैवल कर रहे हो then I would suggest you आप ये वाला डोम सेलेक्ट कीजिएगा। सबसे पहले आपको टूर और दे दें, पूरा ग्रीनरी वगैरह देखिए यहाँ पर, इसका मजा है ना। बस ये देखिए, ये डबल बेड आपके लिए हो गया, यहाँ पर सब अगेन टी वगैरह कॉम्प्लीमेंट्री सब कुछ हो गया। इस तरफ टी वगैरह, ये आपका फ्रिज हो गया। एक छोटा सा सिर्फ इंटीरियर टूर मैं आपको दिखा रहा हूँ। सोफा सेटिंग हो गई FIRST CLASS. यहाँ पर अगेन सामान रखने के लिए, लगेज रखने के लिए अलमारी हो गई आपके लिए। और यहाँ पर ये हो गया इसका अटैच्ड वॉशरूम। इस तरफ ये शावर के लिए, हमारे में अगर आपने देखा हो तो एक ही है, बट यहाँ पर जो ये डिफरेंस दिया गया है, ये यहाँ पर टॉयलेट अलग दिया गया है, प्लस ये शावर का ऑप्शन यहाँ पर अलग दिया गया है। अगर आप देखोगे पूरा देखिए कितना स्पेशियस रूम आपको यहाँ पर मिलेगा। कॉस्टिंग की बात करेंगे तो आपको बता दूं, जो हमारा रूम है प्रीमियम वाला और जो आप ये वाला देख रहे हो, दोनों में कॉस्टिंग में कोई भी डिफरेंस नहीं है। तो चॉइस आपकी है, या तो आप वो वाला लेना चाहें या आप ये वाला लेना चाहें, बट जैसा आपको बताया जो मेजर डिफरेंस है, देखो आपको एक अलग से यहाँ पर गैलरी मिलेगी और प्लस आपको यहाँ पर ये जकूजी। अब आप बताइए उस कॉस्ट में, सेम कॉस्ट में आप वो वाला डोम लेना चाहेंगे प्रीमियम वाला, या आप ये वाला लेना चाहेंगे। अब टाइम हुआ है इवनिंग के सेवन, सनसेट होने के बाद देखिए यहाँ क्या सुख, क्या सुकून है।
नज़ारा ही अलग है।
अब सबसे इम्पोर्टेंट बात आती है कॉस्टिंग की, हमने कितना पे किया, प्लस अगर आप यहाँ पर इस रिसोर्ट में आ रहे हो, ट्रिप प्लान कर रहे हो, तो आपको कितना पे करना है किस कैटेगरी का।
हम्म।
सबसे पहले हमने बुक किया था जी,
हमने बेसिक बुक किया था जो कि वीकडेज में उसका कॉस्ट थर्टी सिक्स हंड्रेड है और वीकेंड्स पे फोर्टी टू हंड्रेड के अराउंड कॉस्ट हो जाती है।
हाँ, उसमें आपका एक्टिविटीज़ इंक्लूडेड है, प्लस प्लस ब्रेकफास्ट इंक्लूडेड, ठीक है।
सारी एक्टिविटीज़ इंक्लूडेड है, ब्रेकफास्ट इंक्लूडेड है।
अब जो हमको अपग्रेड किया गया प्रीमियम का, उसका क्या कॉस्टिंग,
उसकी कॉस्ट है वीकडेज में फाइव थाउजेंड के अराउंड कॉस्ट है, वीकेंड्स पे ये कॉस्ट आपको सिक्सटी फाइव हंड्रेड पड़ती है।
ठीक है
सारी कॉस्ट में आपका ब्रेकफास्ट और जो भी एक्टिविटीज़ हैं यहाँ की वो सब इंक्लूडेड है।
जी। और जो इससे अपर कैटेगरी वाले रूम है उनकी cost remains the same.
Cost remains the हाँ।
है ना? ठीक है, अब ध्यान रखिएगा कॉन्टैक्ट नंबर प्लस वेबसाइट का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ। इन केस देखिए जब भी आप ट्रिप प्लान कर रहे हो डिपेंडिंग अपॉन द अवेलेबिलिटी, यहाँ पर
हाँ, अवेलेबिलिटी सीजन के अकॉर्डिंग कॉस्ट्स में वेरी, तो <laughs> मतलब हमने बता दिया तो यही कॉस्ट नहीं हो जाती है।
यस हाँ हाँ, फिर बाद में लोग कमेंट करते थे कि भैया आपने तो ये बताया था और ये है, तो please depending upon the season costing ऊपर नीचे वो सब हो सकती है।
हाँ, हाँ।
और जो यहाँ पर रिसोर्ट वाले हैं वो बता भी रहे थे कि कॉर्पोरेट बुकिंग भी आती है वीकेंड पर, तो मेक श्योर जब भी आप ट्रिप प्लान कर रहे हो प्लीज़ एडवांस में बुकिंग कर लें।
हम्म हम्म। बुकिंग्स कर लीजिए, अवेलेबिलिटी चेक कर लीजिए।
यस, और पीछे एक लेक भी है, वहाँ पर आपको लेक व्यू भी मिलता है। अभी यहाँ पर बता रहे थे, यस, अभी यहाँ पर इवनिंग में कुछ बारबेक्यू वगैरह कुछ होने वाला है, आपको वो और दिखाएं।
मॉनसून के टाइम पे। हाँ, बारबेक्यू है।
और ये है आज का सबसे बेस्ट पार्ट, करंट वक्त अराउंड 9:30, और यहाँ पर देखिए स्पेशली हमारे लिए आप देखिए <laughs> डेट का सेटअप किया गया है। वहाँ पर आपका हो गया बॉन फायर, और यहाँ पर अगर आप देखोगे तो ये आपका FIRST CLASS हो गया बारबेक्यू। करंटली सिर्फ हमने वेज लिया है, आपके पास दोनों ऑप्शन है, वेज या नॉन वेज।
नॉन वेज के।
बट आप ये पूरा जो सेटअप देख रहे हो, बाई चांस अगर आप कपल में ट्रैवल कर रहे हो, हाँ सौम्या,
फोर्टीन का वैलेंटाइंस वीक हो गया।
<laughs> तो ये वाला वैलेंटाइन आप कर सकते हो। This is at additional cost.
हाँ,
अगर आपको ये करवाना है please contact the reception, charges वगैरह वो सब आपको बता देंगे। और अगर आप ग्रुप में आ रहे हो, ये देखिए यहाँ पर आपको बॉन फायर का ऑप्शन है। सोचिए आप 5 लोग 10 लोग फैमिली के बैठ जाइए और यहाँ बारबेक्यू, यहाँ सोचिए 1-2 घंटे कम निकल जाएंगे, आपको पता ही नहीं चलेगा।
बॉनफायर प्लस बारबेक्यू दोनों के ऑप्शंस हैं।
सच में हमने खुद नहीं सोचा था कि हमारा स्टे यहाँ का इतना अच्छा होने वाला है। But thank you to the staff, इतना हम्बल, और आपकी सब जो भी आपको हेल्प चाहिए वो सब हेल्प करते हैं। बट सच में समय सेटअप कैसा लग रहा है वैलेंटाइन का
मालदीव्स की डेट
मालदीव्स की? सच में अगर आपने मालदीव्स के व्लॉग देखे हो वो दिन हमको याद आ गए। फिलहाल यहाँ पर चलिए बारबेक्यू आप देखिएगा, पनीर पोटैटो सब कुछ यहाँ पर बारबेक्यू एकदम गर्मा गर्म यहाँ पर एंजॉय करते हुए।
करते हुए।
मतलब bangalore इस बार आना bangalore आना हो गया वसूल। So that's all guys from this vlog. मैं तो इतना ही कह सकता हूँ, एक peaceful
It is an amazing and peaceful experience.
Peaceful experience, और मतलब ये कहेंगे बहुत सारी मेमोरीज हम साथ लेके यहाँ से जा रहे हैं।
हमारी बहुत सारी मेमोरीज ताज़ा हो गई हैं।
ये तो है, बट यार वो डेट का जो सेटअप इन्होंने कर रखा है ना, सच में अगर आप कपल में आ रहे हो ना, this place is for you.
<laughs>
और जब तक आप ये वाला व्लॉग देख रहे हो, ध्यान रखिएगा we are not in Bangalore because we are travel vloggers. हम एक, एक सिटी में एक दिन से ज़्यादा, ठीक है ना।
नहीं टिकते।
तो this is Dolesh signing off from 200 Journeys.
This is Saumya, 200 journeys.
रात के करीब 10 बज रहे हैं और आप देखिए यहाँ पर आप डोम वगैरह देख सकते हो, यहाँ पर आप एटमॉस्फेयर देखिए, एकदम पीसफुल।
और सच बता रहा हूँ, रात को जो नींद आने वाली है ना सौम्य, आज देखिएगा इतना सुकून यार कहाँ मिलता है यार। And that is also in Bangalore. सोचिए, आपको बताया ना, आंध्र आनंद राव सर्कल से मुश्किल से एक घंटे की दूरी पर टैक्सी वगैरह
एक घंटे का डिस्टेंस। लोकल जो ये लोकेशन यहाँ का है, लोकल रेनिगुंटे।
जी। यस है ना। बाकी सब डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन में हम दे रहे हैं, सब देख लीजिएगा प्लीज़। और ध्यान रखिएगा जब भी आप आ रहे हो, कॉस्टिंग वगैरह सब चेंज ऊपर नीचे हो सकता है, प्लीज़ इसका ध्यान रखिए, ठीक है। टाटा, हंसते रहिए, खाते रहिए, पीते रहिए और
हम अभी खा के आए हैं। <laughs>
और आसपास साफ सफाई बनाए रखें।